हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका अपने चैनल आस क्लास में आज की इस वीडियो में सरम विभाजन और जाती पर था के सभी महत्पुन अबजेक्टी प्रशन बताएंगे और ये सभी अबजेक्टी प्रशन आपके फाइनल बोड पर इक्षा के लिए काफी महत्पुन है और इसका पेडिये भी हम बिलकुल फ्री में देंगे और लास्ट में हम आपको बताएंगे कि इसका पेडियेफ आपको कहां से डाउनलोड करना है तो वीडियो को प्लीज आप लोग सुरू से लेके अंतक देखिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को दवा के ओल पे कर लिजिएगा ताकि जब भी लाइफ क्लास हो तो आपके पाश नोटिफिकेशन पहुंसता रहे तो आईए सुरू करते हैं पहले नमबर प्रशन से तो पहला नमबर प्रशन है कि स्राम भी भाजन और जाती प्रथा के लिखा कौन है ए उपसेने महात्मा गाधी, बी उपसेने भीमराओ अंबेड कर, सी उपसेने राम मनोहर लोहिया, डी उपसेने जौहरलाल नहरू काफी महत्पुड प्रशन है यह आपके बोड परिक्षा के लिए, यहाँ पे आपको बताना है कि स्राम भी भाजन और जाती प्रथा के लिखा कौन है तो डॉक्टर भीमराओ अंबेड कर हैं इन्हें आपको याद रखना है, यहाँ पे बी वाला उपसेन बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं अगला प्रशन दो नमबर, दो नमबर प्रशन है कि भीमराओ अंबेड कर का जनम कब हुआ था, ए उपसेने 14 अप्रे अप्रेल 1891 क्यानबेरी स्वी को यहाँ पे आपको बताना है कि भीमराओ अंबेड कर का जनम कब हुआ था, तो 14 अप्रेल 1891 क्यानबेरी स्वी को हुआ था, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे ए वाला उपसेन बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं अगला प्रशन तीन नंबर, तीन नंबर प्रशने कि भीमराओ अंबेड कर का जनम कहा हुआ था, ए उपसेने महराष्ट में, बी उपसेने मध्य परदेश में, सी उपसेने उत्तर परदेश में, डी उपसेने बिहार में, तो यहाँ पे आपको बताना है कि भीमराओ अंबेड कर क जनम मध्य परदेश में हुआ था इसे आपको याद रखना है यहाँ पे बीवाला उप्षन विलकोली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशन चार नंबर प्रशन है कि भीमरा अंबेड कर अपना प्रेणा सुरुत किसे मानते थे ए उप्षने बुद्ध को बीउप् सभी को तो यहाँ पे आपको बताना है कि भीमरा अंबेड कर अपना प्रेणा सुरुत किसे मानते थे तो भगवान बुद्ध को भी मानते थे कबिरदास को भी मानते थे जोतीबा फूले को भी मानते थे यानि इन में से सभी को मानते थे तो यहाँ पे डी वाला उप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा, ये देखते हैं अगला प्रश्ण पांच नंबर, पांच नंबर प्रश्ण की अमबेडकर ने भारत में बुरुजगारी का परमुक और परत्यक्ष कारण की से माना है, एउपसे ने कारे अकुसलता को, बीउपसे ने जाती प्रथा को, सीउपसे इउपसे ने उध्योगधन्दों की कमी को, डीउपसे ने प्रतिकुल प्रस्तितिया को, यहाँ पे आपको बताना है, कि अमबेडकर ने भारत में बुरुजगारी का परमुक और परत्यक्ष कारण की से माना है, तो जाती प्रथा को माना है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे B वाला उपसेन बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं, अगला प्रश्न छे नमबर, छे नमबर प्रश्न है कि अमबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तुईक रूप है, A उपसेने सहत की तरह, B उपसेने दूद पानी के मिसरण की तरह, C उपसे इन में से सभी, तो यहाँ पे आपको बताना है कि अमबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तुईक रूप है, तो दूद पानी के मिसरण की तरह है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे B वाला उपसेन बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं, अगला प्र इसे आपको याद रखना है, काफी महत्पुड प्रशन है, यहाँ पे B वाला उपसेन बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं, अगला प्रशन आठ नंबर, आठ नंबर प्रशन है कि भारत में जाती पर्था का परमुख कारण क्या है, A उपसेने गरीबी, B उप C उपसेने बेरोजगारी, D उपसेने रोजगार, तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में जाती पर्था का परमुख कारण क्या है, तो बेरोजगारी है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे C वाला उपसेन बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं, अगल आपको बताना है कि स्रम विभाजन और जाती पर्था गद की कौन सी विदा है, तो निबंध है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे C वाला उपसेन बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं, अगला परशन दस नंबर, दस नंबर परशने कि स्रम विभाजन कै इसे समाज कियो सकता है, तो सब यह समाज कियो सकता है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पे A वाला उपसेन बिल्कुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं, अगला परशने 11 नंबर, ए 11 नंबर परशने कि बूध एंड इस धम्मा के लेखा कौन है, A उपसेने भीमरा अमबेड कर, B उपसेने जौहरलाल नहरू, C उपसेने मैक्स मूलर, D उपसेने गुनाकर मुले, काफी महत्पूर परशने हैं यहाँ आपके बूध परिक्षा के लिए, यहाँ पे आपको बताना है कि बूध एंड इस धम्मा के लेखा कौन है, तो भीमरा उपसेने इसे आ समानता पर अधारित को, B उपसेने बंधुत्व पर अधारित को, C उपसेने स्वतंदरता पर अधारित को, D उपसेने सभी कथन सही है, तो यहाँ पे आपको बताना है कि बाबा सहेब के अनुसार अधर्स समाज किस पर अधारित होता है, तो समानता पर अधारित होता है, बंधुत्व पर अधारित होता है, स्वतंदरता पर अधारित होता है, यनि इन में से सभी पर अधारित होता है, तो यहाँ पे D वाला option बिलकोली सही हो जाएगा, यह देखते हैं, अगला प्रशन तेरा नमबर, तेरा नमबर प्रशन है कि जाती प्रथा स्रम विभाजन के सा साथ किसका रूप लिये हुए है तो स्रामिक विभाजन का भी रूप लिया हुआ है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे सी वाला ओप्षन बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 14 नंबर 14 नंबर प्रशने की जाती प्रथा क्या निर्धारित करता है ए उप्षने पेसा बी उप्षने दिन चरया सी उप्षने बेपार डी उप्षने कुछ नहीं काफी महत्पुड प्रशन है यह आपके बोड़ परिक्षा के लिए यहाँ पे आपको बताना है कि जाती प्रथा क्या निर्धारित करता है तो जाती प्रथा जो होता है यह को निर्धारित करता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे वाला आप्शन बिलकुल ही सही हो जाएगा आइए देखते हैं अगला प्रश्ण पंद्रा नंबर पंद्रा नंबर प्रश्ण है कि दकास्ट इन इंडिया देर में के निजम के लेखा कौन है ए उपसे ने कबीर कर हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पे सी वाला आप्शन बिलकुल ही सही हो जाएगा और यह भी प्रश्ण काफी महत्पुन है आपके बोड परिक्षा के लिए तो एक भी प्रश्ण आप लोग इसकी मत किजिएगा वीडियो को प्लीज आप लोग सुरू से लेके अ निर्धारित करना, बी उप्षने पेसे का निर्धारित करना, सी उप्षने संसकार का निर्धारित करना, डी उप्षने इन में से कोई नहीं तो यहाँ पे आपको बताना है कि जाती प्रथा का सबसे बड़ा दोस क्या है तो जाती प्रथा का सबसे बड़ा दोस पेसे का न आर्थिक पहलू से भी हनिकारक क्या है तो आर्थिक पहलू से भी हनिकारक जाती पर था है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे एवाला आप्शन बिलकुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशना 18 नमबर 18 नमबर प्रशन है कि भीमराओं अमबेडकर ने किस पत्रीका का संपादन किया ए उपसने उजवल भारत का बी उपसने उड़ता भारत का सी उपसने बहिस्कृत भारत का डी उपसने इन में से कोई नहीं काफी महत्पुड प्रशन है यह आपके बोड़ परिक्षा के लिए यहाँ पे आपको बताना है कि भीमराओं अमबेडकर ने किस पत्रीका का संपादन किया था तो बहिस्कृत भारत का किया था इसे आपको याद रखना है यहाँ पे सी वाला उपसन बिलकुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन उनिस नमबर उनिस नमर प् लिखा है तो भीमराओं अमबेडकर जी ने लिखा है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे बीवाला उपसन बिलकुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन बीस नमबर प्रशन है कि डॉक्टर अमबेडकर के पीता का नाम क्या था ए उपसन रामदयो सकप बी उपसन है रामजी सकपाल सी उपसन है रामकिसुन सकपाल डी उपसन है राधे राम सकपाल तो यहाँ पे आपको बताना है कि डॉक्टर अमबेडकर के पीता का नाम क्या था तो रामजी सकपाल था इसे आपको याद रखना है यहाँ पे बीवाला उपसन बिलकुली सही आईए देखते हैं अगला प्रशने 21 नमबर प्रशने की जाती प्रथा भारत में विरुजगारी का एक डैस कारण बनी हुई है A उपसेने प्रत्यक्ष, B उपसेने प्रमुक, C उपसेने A और B दोनों D उपसेने इन में से कोई नहीं तो यहाँ पे आपको बताना है की जाती प्रथा भारत में विरुजगारी का एक डैस बना हुआ है तो प्रमुक और प्रत्यक्ष दोनों कारण बना हुआ है तो यहाँ पे C वाला उपसेन बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 22 नमबर 22 नमबर प्रशने की मुक नायक क्या है A उपसेने अखवार B उपसेने पत्रीका C उपसेने पुस्तक D उपसेने कहानी संगरा तो यहाँ पे आपको बताना है कि मुक नायक क्या है तो मुक नायक एक पत्री का है इसे आपको याद रखना है काफी महत्पुर प्रशन है यहाँ पे बीवाला उप्शन बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 23 नंबर 23 नंबर प्रशन है कि बीवाला उप्शन बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 24 नंबर 24 नंबर प्रशन की लेखक को इस यूग में कहां पर बिडमना दिखाई दिया ए उप्शन जातिवाद में बी उप्शन नारीवाद में सी उप्शन निर्वादीवाद में डी उप्शन परिवारवाद में तो यहाँ पे आपको बताना है कि लेखक को इस यूग में कहां पर बिडमना दिखाई दिया त यहां पर आपको बताना है कि डॉक्टर अमबेडकर के पिता यहां पर माता का नाम क्या था तो भीमा बाई था इसे आपको याद रखना है यहां पर डी वाला आप्शन बिलकुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 26 नमबर 26 नमबर प्रशन है कि अमबेडक के भासड एनिहीलेशन ऑफ कास्ट को किसने हिंदी में रुपांतरण किया ए उप्सने ललाई सिंग यादो बी उप्सने कि सोरी लाल सी उप्सने मोहन वाजपेड इडी उप्सने इन में से कोई नहीं तो यहां पर आपको बताना है कि अमबेडकर के भासड एनिहीलेशन ऑ पर आपको बताना है कि अमबेडकर का जनम किस परिवार में हुआ था तो दलित परिवार में हुआ था इसे आपको याद रखना है यहां पर सी वाला उप्सन बिलकुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशना 28 नमबर 28 नमबर प्रशने कि निलिखित रचनाओं में कौन सी रचना डॉक्टर अंबेडकर की है ए उप्सने द कास्ट इन इंडिया बी उप्सन है द अंटचेबल यू आर दे सी उप्सन हुआर सुद्राज डी उप्सन है इन में से सभी काफी महत्पुड प्रशने है यह आपके बोड़ परिक्षा के लिए यहां पे आपक अप्सन बिलकुली सही हो जाएगा और यह रहा आपके लिए होंबर्ग प्रशन इसका जवाब आपको कॉमेंट बॉक्स में देना है कि सेन सहाब के आखो का तारा कौन है ए उप्सने कार बी उप्सने खोकासी उप्सने मदंडी उप्सने पुत्रियां तो यह वीडियो काफी अच्छा लगा हो तो इसे वीडियो को आप लोग लाइक किजेगा आपने दोस्तों के पास वीडियो को जुरूर शेयर किजेगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं कियें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा अब हम आपको बताएंगे कि इसका प Investment Class इसह आपको क्लिक करना है और जैसे क्लिक किजिएगा dönem Off tribe चले जाएगा थोड़ा से टाइम लग रहा है खुलने में तो यहां पर हम कर लेते हैं कुछ दिर तक कि यहां पर से हमारे ऑफ सेल टांटर पर इसले सल उप फुल जाएगा तो यहां पर देखिए अभी हम पढ़ाएं श्रम वीभाजन और जाती पर था और यहां पर लिखा हुआ है डाउनोड पेडियेप इसी पर आपको डाउनलोड पर क्लिक करना है और आपका पीडियेप डाउनलोड हो जाएगा तो उम्मीद करते हैं ये वीडि सिंग मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए मन लाएंगे पढ़ाई किजिए टेक के रेंट वाएं